हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आप, आपका अपने एग्री मिशन पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, सभी को पहले गुड आफ्टरनून और आप सभी का पेपर कैसा गया है ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। जो आज का पेपर था pest of crops and storage grains and their management fifth semester BSc agriculture वालों का, उसकी आंसर की आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। आप लोग अपने क्वेश्चंस और उनके आंसर मिला लीजिए। चलिए चलते हैं क्वेश्चंस और उनके आंसर की ओर। ये सीरीज सी है, आप लोग क्वेश्चन देख के मिलाना, ठीक। क्वेश्चन वन है आपका कि पेटेंट बग का वैज्ञानिक नाम है, तो यहाँ क्वेश्चन वन का आपका आंसर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन वन का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, बैगराटा क्रूसीफेरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गन्ने की सफ़ेद मक्खी का वैज्ञानिक नाम है, तो क्वेश्चन दो का आपका आंसर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन, मक्के के तना छेदक का वैज्ञानिक नाम है। मक्के के तना छेदक का वैज्ञानिक नाम है, तो यहाँ क्वेश्चन तीन का आपका आंसर सी सही हो जाएगा, चलो पार्टेलस। नेक्स्ट क्वेश्चन चार, दीमक श्रमिक होते हैं। ए ऑप्शन बांझ मादा, बी बांझ नर, सी उपजाऊ नर, डी उपजाऊ मादा। तो क्वेश्चन चार का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, बांझ नर। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच, दीमक है। ए ऑप्शन मोनोफेगस कीट, बी है पॉलीफेगस, या सी ओलिगोफेगस, या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ क्वेश्चन पाँच का बी सही हो जाएगा, पॉलीफेगस कीट। नेक्स्ट क्वेश्चन है छः, वाइट ग्रब गण के अंतर्गत आता है। A option Lepidoptera, B Orthoptera, C Hemiptera, D Coleoptera. तो यह क्वेश्चन छः का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, कोलियोप्टेरा के गण के अंतर्गत आपका वाइट ग्रब आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात, दीमक गण के अंतर्गत आती है। दीमक है वो किस गण के अंतर्गत आती है? तो क्वेश्चन सात का आपका आंसर सी सही हो जाएगा, आइसोप्टेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ, तंबाकू की सूड़ी किस गण से संबंधित है? तो यहाँ क्वेश्चन आठ का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, लेपिडोप्टेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ, बिहार बालों वाली सूंडी किस गण के अंतर्गत आती है? तो क्वेश्चन नौ का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, लेपिडोप्टेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस, दीमक का वैज्ञानिक नाम है। तो यहाँ क्वेश्चन दस का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, ओडोंटर्मस स्पीसीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, तंबाकू के कैटरपिलर का वैज्ञानिक नाम है। तो क्वेश्चन ग्यारह का आपका आंसर सी सही हो जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह, बिहार बालों वाली कैटरपिलर का वैज्ञानिक नाम है। तो यहाँ क्वेश्चन बारह का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, Spilosoma dichrysia oblique. Next question है तेरह, the larva of are light brown colour and turns reddish as they grow and are haired. तो यहाँ क्वेश्चन तेरह का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, एमसेक्टा मोराई। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह, किस कीट के वयस्क गहरे भूरे रंग के होते हैं और लह, लहरदार सफ़ेद निशानों के साथ भूरे रंग के अग्रपंख होते हैं? तो यह क्वेश्चन चौदह का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, स्प्लोसोमा ऑब्लिक्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह, दीमक का मैथुन कहाँ होता है? तो दीमक का मैथुन आपका एयर में होता है, इसलिए क्वेश्चन पंद्रह का आंसर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह, लगभग तीस हज़ार अंडे पर डे किसके द्वारा दिए जाते हैं? तो वो आपकी दीमक तीन तीस हज़ार अंडे पर डे देती, इसलिए क्वेश्चन सोलह का आंसर ए सही हो जाएगा, टर्माइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह, एफिड मादाएँ जो इंग्लिश में पढ़ लेते, aphid females which are apterous, viviparous and parthenogenetic and they emerge in spring from overwintered eggs are known as. तो क्वेश्चन सत्रह का आपका आंसर, क्वेश्चन सत्रह का आपका आंसर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह, भंडारण में चावल, ज्वार, गेहूं, जौ, मक्का के दानों पर 1.5 mm व्यास के अनियमित छिद्रों की उपस्थिति किसके हमले के कारण होती है? तो यह क्वेश्चन अठारह का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, कैलोसुब्रुकस चाइनेसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस, साइटोफिलस ओराइजी की हानिकारक अवस्था होती है। A option grub, B caterpillar, C maggot, D nymph. तो यह क्वेश्चन उन्नीस का ए आंसर सही हो जाएगा, ग्रब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बीस, पल्स बीटल की हानिकारक अवस्था होती है। तो यहाँ क्वेश्चन बीस का आपका आंसर, तो यहाँ क्वेश्चन बीस का आंसर डी सही हो जाएगा, ग्रब। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस, कि सिटोरगो सिटोरोगा कैरिएलिया की हानिकारक अवस्था होती है। तो क्वेश्चन इक्कीस का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, सॉरी क्वेश्चन आंसर कहाँ बी सही हो जाएगा, कैटरपिलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस, पल्स बीटल का वैज्ञानिक नाम है। तो क्वेश्चन बाईस का आंसर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस, सॉरी तेईस, खपरा बीटल परिवार से संबंधित है। खपरा बीटल किस परिवार से संबंधित है? तो क्वेश्चन तेईस का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, डर्मेस्टिडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस, भंडार के अनाजों के उस कीट का नाम है जो खेत, थ्रेसिंग यार्ड और दुकानों में दालों पर हमला करता है। तो यह क्वेश्चन चौबीस का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस, अनाज का भंडारण करते समय नमी कितने परसेंट से कम होनी चाहिए? तो यहाँ क्वेश्चन पच्चीस का आंसर सी सही होएगा दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस, कौन से भंडारण कीट की मादा अनाज में एक छोटा सा छेद करती है और उसमें एक अंडा देती है और एक एक जिलेटिनस प्लग के साथ कवर करती है? तो यहाँ क्वेश्चन छब्बीस का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, खपरा बीटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सत्ताईस, कार्बोफ्यूरान का फॉर्मुलेशन के रूप में उपलब्ध होता है। ए टू जी, बी दस जी, सी थ्री जी, डी बीस ई सी। तो क्वेश्चन सत्ताईस का आपका आंसर, क्वेश्चन सत्ताईस का आपका आंसर सी सही होएगा, थ्री जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंडोसल्फान का फॉर्मुलेशन के रूप में उपलब्ध होता है। तो यहाँ क्वेश्चन अट्ठाईस का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, पैंतीस ई सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीस, कार्बो कार्बेरिल का फार्मूलेशन के रूप में उपलब्ध होता है। तो यहाँ क्वेश्चन उनतीस का आपका आंसर ए सही होएगा, पचास डब्ल्यू पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीस, डाईमेथोएट का फॉर्मुलेशन किसके रूप में उपलब्ध होता है? तो यहाँ क्वेश्चन तीस का आपका आंसर सी सही हो जाएगा, three thirty E C. Next question है आपका कि राइस टुंगरो वायरस के लिए एक वेक्टर के रूप में कार्य करता है। तो यहाँ क्वेश्चन थर्टी वन का आपका आंसर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीस, धान के पत्तों का अनियमित भक्षण किसके कारण होता है? तो यह क्वेश्चन बत्तीस का आपका आंसर डी सही होगा, टिड्डा के द्वारा। ठीक, टिड्डा इंग्लिश में बोले तो ग्रास हॉपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतीस, रोपाई से पहले अंकुर के सिरे को काटना किस कीट की एक अच्छी प्रबंध तकनीक है? तो यहाँ क्वेश्चन तैंतीस का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, तना छेदक स्टेम बोरर। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस, चावल में सफ़ेद बाली किसके हमले के कारण होती है? तो यहाँ क्वेश्चन थर्टी फोर का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, लीफ सॉरी स्टेम बोरर तना छेदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, चावल के तने के छेदक के खिलाफ अंडा परजीवी छोड़ा जा सकता है। क्वेश्चन पैंतीस का आपका आंसर सी सही हो जाएगा, ट्राइकोग्रामा चिलोनिस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, किस कीट से प्रभावित ज्वार का पौधा अधिक साइड टिलर का उत्पादन करने वाला बन जाता है? ए ऑप्शन है सफ़ेद तना छेदक, बी तना छेदक, सी गुलाबी तना छेदक, डी सूट फ्लाई। तो यहाँ क्वेश्चन थर्टी सिक्स का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, सूट फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, एक पत्ती मध्य सिरा का सुरंगन किसके द्वारा किया जाता है? तो थर्टी सेवन का आपका आंसर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अड़तीस, कार कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड का फॉर्मुलेशन है उपलब्ध होता है। तो यहाँ क्वेश्चन थर्टी एट का आपका आंसर ए सही हो जाएगा, दस जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतालीस, पायरला परप्यूसिला वाकर एक कीट है, तो ये किसका कीट है? तो क्वेश्चन थर्टी नाइन का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, गन्ने का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी, एमालोसेरा डिप्रेसेला की ऊष्मायन अवधि कितने दिन होती है? तो क्वेश्चन चालीस का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, पाँच से बारह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकतालीस, गन्ने की सफ़ेद मक्खी के प्रबंधन के लिए सस्य पद्धति में शामिल है। ए ऑप्शन उचित जल निकासी, बी गन्ने की पत्तियों का विच्छेदन, सी उर्वरकों में अधिक प्रयोग से बचना, डी उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन फोर्टी वन का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू, गन्ना शीर्ष वेदक परिवार का सदस्य है। तो यहाँ क्वेश्चन बयालीस का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, पायरोस्टिडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, कौन सा गन्ना कीट अंडों को सफ़ेद सूती मोमी तंतु से ढकता है? तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी थ्री का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, सफ़ेद मक्खी यानी कि वाइट फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी फोर, पेक्टिनोफोरा गॉसिपिएला कीट है, तो ये किसका है? धान का, कपास, सरसों या मक्का का? तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी फोर का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, कॉटन यानी कि कपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी फाइव, प्रवेश के छेद कीट के उन लार्वा के मलमूत्र से बंद हो जाते हैं जो बीज की गुठली के अंदर खा रहे होते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी फाइव का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, चित्तीदार सोड़ी यानी कि स्पॉटेड बॉलवॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, ट्राइकोग्रामा चिलोनिसिस का अंडा परजीवी नहीं है। तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी सिक्स का आपका आंसर बी सही है, गन्ना अगेती प्ररोह बेदक ये ट्राइकोग्रामा चिलोनिस का अंडा परजीवी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी सेवन, कपास का कौन सा कीट रेशमी धागों से बंधी तुरई के रूप में पत्तियों को लपेटता है? तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी सेवन का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, सेलेप्टा डेरोगोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी एट, कपास के पत्तों में हॉपर बर्न कीट के हमले के कारण होता है। तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी एट का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, leaf hopper, leaf hopper. Next question है फोर्टी नाइन, लीफ कर्ल किसके द्वारा प्रेषित होता है? ए एफिड के द्वारा, बी लीफ हॉपर के द्वारा, सी थ्रिप्स या डी सफ़ेद मक्खी। तो यहाँ क्वेश्चन फोर्टी नाइन का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, वाइट फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी, कपास के कीट की संख्या को बढ़ने से रोकने के लिए गैर पसंदीदा पोषक फसलों जैसे ज्वार, रागी, मक्का आदि के साथ फसल चक्र को अपनाना चाहिए। तो यहाँ क्वेश्चन पचास का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, लीफ हॉपर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इक्यावन, लीफ हॉपर के नियंत्रण के लिए एक जैव नियंत्रक एजेंट का नाम बताइए। तो क्वेश्चन फिफ्टी वन का आपका आंसर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बावन, सरसों एफिड किस गण के अंतर्गत आता है? तो यहाँ क्वेश्चन फिफ्टी टू का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, हेमिप्टेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी थ्री, डाइमेथोएट तीस ई सी का उपयोग पेटेंट बग को की दर से नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ क्वेश्चन फिफ्टी थ्री का आपका आंसर, क्वेश्चन फिफ्टी थ्री का आपका आंसर सी सही हो जाएगा, छः सौ एम एल से एक लीटर पर हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर, बग्राटा क्रूसीफेरम कीट का कीट है, यह किसका कीट है? क्वेश्चन फिफ्टी फोर का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, क्रूसीफेरस फसलों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव, अलसी गाल मक्खी की हानिकारक अवस्था होती है। तो ये क्वेश्चन फिफ्टी फाइव का आपका आंसर डी सही हो जाएगा, मैगट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी सिक्स, पेटेंट बग की हानिकारक अवस्था होती है, तो वो होती है आपकी निम्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन, सरसों एफिड की हानिकारक अवस्था होती है। तो क्वेश्चन फिफ्टी सेवन का आपका आंसर ए सही होगा, निम्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी एट, सरसों की आरा मक्खी की हानिकारक अवस्था होती है, निम्फ, मैगट, ग्रब, कैटरपिलर। तो यहाँ क्वेश्चन फिफ्टी एट का आपका आंसर बी सही हो जाएगा, मैगट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी नाइन, गन्ने के शीर्ष वेदक का वैज्ञानिक नाम है। तो क्वेश्चन फिफ्टी नाइन का आपका आंसर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी, सोरगम सूट फ्लाई का वैज्ञानिक नाम है। तो यहाँ क्वेश्चन सिक्सटी का आपका आंसर सी सही हो जाएगा। दोस्तों आप टेंशन मत लेना, ये जो आंसर की है ये बिल्कुल सटीक आंसर की है। आप और आप पढ़ते रहिए, अगले टेस्ट की, अगले एग्जाम, अगले पेपर की तैयारी कीजिए। कल फिर मिलते हैं आप लोगों से, अगले पेपर का सॉल्यूशन लेकर आएंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और बेस्ट ऑफ लक सभी दोस्तों को कल के एग्ज़ाम के लिए। चलिए मिलते हैं फिर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।